अपने जिंदगियों में परिवर्तन जो है, हम सबको परिवर्तन चाहिए। कौन कौन चाहता है परिवर्तन? हम सब अपने जीवनों में परिवर्तन चाहते हैं और परिवर्तन अच्छी बात है। हमें समय अनुसार अपने आप को परिवर्तित करते रहना चाहिए। अपने जीवन में नई नई चीजें सीखने के द्वारा, नई नई बातें सीखने के द्वारा, कुछ नया हासिल करने के द्वारा, कुछ पुराना छोड़ने के द्वारा हमें परिवर्तित होते रहना है। और यही परमेश्वर का दर्शन भी है। वो चाहता है कि हम परिवर्तित हो जाएं। क्या है? हम परिवर्तित हो जाएं, हम बदल जाएं। बदलने के बाद कैसा बनना है? जैसा हमें बनाया गया था, है ना? परिवर्तित होना, परिवर्तन जिंदगी में जरूरी है। परिवर्तन हमारी जिंदगी में, परिवर्तन का जो कार्य है वो होता रहना चाहिए। और ये परिवर्तन का जो कार्य है ये एकदम से नहीं होता, ये धीरे धीरे होता है और ये जिंदगी भर चलता रहता है। इसमें सफल हम कब होते हैं? जब हम परमेश्वर की सामर्थ्य में होके चलते हैं। कब सफल होते हैं इसमें हम? जब हम परमेश्वर की सामर्थ्य में होके चलते हैं, जब हम अपने आप को परमेश्वर के हाथ में सौंप के चलते हैं, जब हम अपने आप को पवित्र आत्मा के हाथों में देकर चलते हैं, और जब हम लड़ाई लड़ते हैं। क्या करते हैं? जब हम लड़ाई लड़ते हैं। बोले लड़ाई लड़, ये क्या? मैं लड़ाई लड़ना नहीं सिखा रहा हूं, मारपीट वाली लड़ाई नहीं कर रहा हूं। हमें खुद से लड़ना पड़ता है। परमेश्वर हमारी मदद करते हैं, लेकिन हमें भी लड़ना पड़ता है। लड़ना पड़ेगा। जिस चीज को आप छोड़ना चाहते हो वो बार-बार आपको पता है ये सही नहीं है, आप उसे छोड़ना चाहते हैं और आपने ये भी निर्णय ले लिया कि मैं आज के बाद इसे नहीं करूंगा, ठीक है, निर्णय ले लिया, लेकिन बार-बार आपको टक्कर मारेगी वो। हिम्मत मांगो वहां से, प्रार्थना करो, प्रभु मुझे सामर्थ दे। प्रभु आपकी सा, आपको सामर्थ देगा, प्लस आपको उसके साथ फाइट करनी है, आपको उसके साथ लड़ना भी है। बिना लड़े विजय नहीं है, बिना लड़े विक्ट्री नहीं है, जीत नहीं है। सो, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मुझसे होता नहीं, मैंने कोशिश तो की, होता नहीं है। एक तो आप खुद करना चाहते हो, दूसरा आप लड़ते नहीं हो। परिवर्तन चाहिए, प्रार्थना करो, प्रभु की सामर्थ्य से करो। परिवर्तन चाहिए, लड़ो। पवित्र आत्मा की सामर्थ्य हमें लड़ने की सामर्थ्य देती है। जिन भी चीजों में से आप निकलना चाहते हो, वो नशा हो सकता है, कोई भी आपके जीवन का पाप हो सकता है। पाप की कई प्रकार की बातें हैं, कई प्रकार से हम पाप को देखते हैं। झूठ बोलना हो सकता है, व्यभिचार हो सकता है, आप व्यभिचार में पड़े हुए हो, आप गलत चीजों को देखने की आदत में पड़े हुए हो, आपको गुस्सा आता है, आपको कोई ऐसी गलत आदत है जो परमेश्वर का वचन जिसका विरोध करता है, तो उससे हमें निकलना है।
तो हमें परमेश्वर का सामर्थ चाहिए, प्रार्थनाएं चाहिए, पवित्र आत्मा की सामर्थ हमें चाहिए, ताकि हम उसकी सामर्थ के द्वारा हमारे पाप के साथ हम लड़ सकें और हम विजय हो सकें। ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? उसकी सामर्थ हमें मिले, उसके लिए हम क्या करें? अपने आप को उसके चरणों में समर्पित करें। हमारा जीवन जो है, बाइबल साफ-साफ बताती है, हमारा जीवन जो है वो संसारिकता के लिए नहीं बना है। हमारा जीवन जो है वो संसारिकता के लिए नहीं बना है। संसारिकता का मतलब क्या है? शरीर की अभिलाषाओं के अनुसार जीवन जीना, आंखों की अभिलाषाओं के अनुसार अपनी जिंदगी को जीना, संसार की बातों में अपने आप को फंसा कर रखना, संसार की रीति के अनुसार चलना, ये है संसारिकता। और बाइबल साफ-साफ, परमेश्वर का वचन साफ-साफ इसका विरोध करता है, क्योंकि हम संसारिकता के लिए नहीं बनाए गए। परमेश्वर ने, प्रभु का वचन हमें साफ-साफ बताता है कि तुम यहाँ पर परदेशी हो, संसारिकता के लिए नहीं बनाए गए। परमेश्वर ने हमें रचा है स्वर्ग के लिए। कहाँ के लिए? उसकी महिमा के लिए, उसकी आराधना के लिए। यशायाह की किताब में लिखा, परमेश्वर ने हमें रचा कि हम उसकी स्तुति करें, उसकी महिमा करें, उसकी आराधना करें। क्या करें? उसकी आराधना करें। हमारे जिंदगी का प्रथम जो उद्देश्य है, हमें बनाने का जो प्रथम उद्देश्य है, वो यही है कि हम अपने सृष्टिकर्ता की महिमा करें, उसकी आराधना करें। हमारी जिंदगी का पहला उद्देश्य और हमारे बनाए जाने का पहला उद्देश्य यही होना चाहिए, यही है कि हम उसकी स्तुति करें, उसकी आराधना करें और सच्चे मन और सच्ची आत्मा से आराधना करें। उसके लिए अपने आप को उसके चरणों में हमें समर्पित करना पड़ेगा। समर्पण से क्या होता है? जब हम अपने आप को समर्पित करते हैं क्या होता है? समर्पण का मतलब क्या है? अपने आप को उसके चरणों में दे देना, उसको दे देना, अपने जीवन के ऊपर से तमाम अभिलाषाओं से परे होकर खुद का नियंत्रण भी हटाकर खुदावंद के नियंत्रण में आ जाना, वही है समर्पण। तब हम उसकी आराधना आत्मा और सच्चाई से कर पाते हैं। तब हम उसकी आराधना आत्मा और सच्चाई से कर पाते हैं। और जब हम आत्मा और सच्चाई से इसकी आराधना करने लगते हैं, तब हम तमाम बातों के लिए जो हमारी जिंदगी में होनी नहीं चाहिए, पापों से लड़ने के लिए सामर्थ्य हम प्राप्त करते जाते हैं। और जितना हम उसकी आराधना करते जाते हैं, उतना ही हम दिन प्रतिदिन बदलते जाते हैं, परिवर्तित होते जाते हैं। ये है परिवर्तन का फॉर्मूला। उसके चरणों में हम अपने आप को समर्पण कर देना है। इस इस बात को समझना है, जान लेना है कि हमारे जीवन का उद्देश्य जो है वो उसकी आराधना करना है, संसारिकता नहीं है। जब हम उसकी आत्मा और सच्चाई से उसकी आराधना करने लग जाते हैं, तमाम बातों से आजादी हमें अपने आप मिल जाती है। समझ रहे? जितनी हम ज्योति से भरते जाते हैं उतने ही हम अंधकार से आजाद होते जाते हैं। ठीक है, रोमियो बारह एक सौ दो पढ़ते हैं। आराधना के विषय में इसमें लिखा हुआ है कि आराधना क्या है, आराधना किस प्रकार की आराधना सच्ची आराधना है। हम में से बहुत सारे लोग ये सोचते होंगे कि आराधना जो है वो गीतों को गाना आराधना है। क्या करना? गीतों को गाना आराधना है। लेकिन पवित्र शास्त्र में, बाइबल में आराधना के बहुत सारे मायने हैं, बहुत सारे मायने हैं आराधना के। उसको आदर देना आराधना है, अपने आप को समर्पित करना उसकी आराधना है, उसके लिए देना, जब हम दान देते हैं वो आराधना है, जब हम अपने जीवन में उसे प्राथमिकता देते हैं वो भी उसकी आराधना है, जब अपने जीवन के निर्णय जो हमें लेने हैं जब उसके वचन के प्रकाश में उसके इच्छा के अनुसार लेते हैं वो भी उसकी आराधना है। जब हम पाप का इनकार करते हैं, पवित्रता में बढ़ते जाते हैं, वो भी इसकी आराधना है। दिन प्रतिदिन जब हम उसके स्वरूप में ढलते जाते हैं, उसे जानते जाते हैं, उसे जानने के लिए प्रभु का वचन के अंदर हम समय बिताते हैं, वो भी इसकी आराधना है। आराधना के कई सारे मायने हैं, लेकिन करने का जो तरीका है वो एक ही है। इस वचन के अनुसार हम देखेंगे। रोमियो अध्याय बारह एक से दो में इस प्रकार लिखा है, अतः हे भाइयों, मैं परमेश्वर की दया का स्मरण दिलाकर तुमसे आग्रह करता हूं कि तुम अपने शरीरों को जीवित, पवित्र और ग्रहण योग्य बलिदान करके परमेश्वर को समर्पित कर दो। समर्पित कर दो। कैसे समर्पित करना है? शरीरों को जीवित, कैसे बोलिए? जीवित, जीवित, पवित्र और ग्रहण योग्य। पौलुस रोम की कलीसिया से बात कर रहा है, रोमियो के लोगों से बात कर रहा है, लेकिन जब वो उनसे आग्रह करता है, मैं रिक्वेस्ट करता हूं, मैं आग्रह करता हूं। पौलुस एक फरीसी व्यक्ति था, कट्टर यहूदी, प्रभु के नियमों को मानने वाला एकदम कट्टर यहूदी, निडर व्यक्ति, एक धनवान, एक बुद्धिमान, एक पढ़ा लिखा व्यक्ति, रोम के लोगों से रिक्वेस्ट करता है, प्लीज जितने भी आप विश्वासी भाई बहन हो, आपसे आग्रह करता हूं। क्या आग्रह कर रहा है? अपने शरीरों को जीवित, बोलिए जीवित। क्या वो किसी मुर्दे से बात कर रहा है? किन से बात कर रहा है?
जीवित लोगों से बात कर रहा है ना, वो कह रहा है जीवित। तो जीवित लोगों से जब वो बात कर रहा है, वो ये शब्द क्यों इस्तेमाल करता है जीवित? अगर मुर्दे से कहें अपने शरीर को जीवित तो समझ सकते, लेकिन जीवित व्यक्ति उसके सामने खड़े हैं, रोम की कलीसिया के लोग जिंदा अवस्था में उसके सामने खड़े, उनको वो कह रहा है अपने शरीरों को जीवित, पवित्र और ग्रहण योग्य बलिदान करके परमेश्वर को समर्पित कर दो। क्यों वो इस शब्द का इस्तेमाल कर रहा है? वो उनको समझाना चाह रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम शारीरिक रीति से तो जिंदा हो, लेकिन क्या पता हो सकता है आत्मिक रीति से तुम आज भी मरे हुए हो। आत्मिक मृत्यु के चंगुल में तुम आज भी हो। इसलिए वो कह रहा है अपने शरीरों को जीवित, पवित्र और ग्रहण योग्य के सामने बलिदान करके चढ़ाओ। वो किसी मरे हुए व्यक्ति से नहीं बात कर रहा, जीवित व्यक्तियों से बात कर रहा, कह रहा है अपने शरीर को जीवित करके उसके सामने बलिदान करो, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि तुम लोग जो अपने आप को मसीह कहते हो, तुम लोग जो उसके, आ, अपने आप को पवित्र जन, यहूदी जन, अब्राहम के वंश से अपने आप को तुम दिखाते हो, घमंड करते हो इस बात से, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा हो कि तुम्हारी आत्मा प्रभु के साथ जुड़ी हुई नहीं है, तुम्हारा संबंध परमेश्वर के साथ में सही नहीं है। इसलिए अपने आप को चेक करो, अपने आप को देखो, अपने आप को देखो, कहीं ऐसा तो नहीं है शरीर जिंदा है लेकिन आत्मा तुम्हारी मरी हुई है। सब चीजें कर रहे हो, चर्च आ रहे हैं, प्रार्थनाएं भी कर रहे हैं, उपवास भी कर रहे हैं, बाइबल भी पढ़ रहे हैं, लेकिन मन परमेश्वर के साथ जुड़ा हुआ नहीं है, संबंध परमेश्वर के साथ में अच्छा नहीं है। इसी का मतलब है आत्मिक रीति से मरे हुए लोग। और ऐसी परिस्थिति हमारी भी हो सकती है। सालों साल से हम चर्च में प्रभु के साथ में जुड़े हुए हैं, चर्च हम आ रहे हैं, सब चीजें हम कर रहे हैं, भले काम, अच्छे काम, दान देना, गीत गाना, भजन गाना, सब कर रहे हैं, लेकिन हमारा संबंध अगर हम चेक करें सच में प्रभु के साथ में अच्छा नहीं है। एक नौजवान ने आकर यीशु मसीह को क्या बोला? धनवान व्यक्ति, नौजवान व्यक्ति यीशु मसीह को आकर क्या बोल रहे हैं? हे प्रभु मुझे बता मैं अनंत जीवन कैसे प्राप्त करूं, मैं उद्धार कैसे प्राप्त करूं? यीशु मसीह ने क्या बोला? प्रभु ने पुराने नियम की आज्ञाओं को उसको बताया। ये व्यक्ति यहूदी है और सारी बातों को, पवित्र शास्त्र की बातों को भली भांति जानता है। प्रभु ने इससे बताया पुराने नियम की, तू अपने संपूर्ण हृदय से, अपने मन से, अपने परमेश्वर से प्रेम कर, अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम कर। इस व्यक्ति ने क्या बोला? ओ प्रभु ये तो बचपन से करता आया हूं। उसने बोला यस, मजा आ गया, इसका मतलब मैं अनंत जीवन का भागीदार हूं, मैं मैं तो बचपन से करता आ रहा हूं।
यह है रास्ता अनंत जीवन का, बचपन से करता रहा हूं। क्यों? यहूदी बच्चों को बचपन से ही वचन रटाए जाते थे, याद किए करवाए जाते थे। वो बचपन से ही व्यवस्था को जानते थे। बड़ा खुश हुआ, बहुत ज्यादा खुश हुआ। ओ, बड़ी शांति मिली। ओहो, ये रास्ता है उद्धार पाने का, ये तो मैं बचपन से करता आया हूं। प्रभु ने तुरंत क्या बोला? क्या बोला प्रभु ने तुरंत? अपनी संपत्ति, अपना धन, वो धनवान व्यक्ति, बहुत रिच आदमी है, बहुत अमीर आदमी है। प्रभु ने बोला ऐसा कर बेटा, तुम बचपन से करते आ रहे हो, अच्छी बात है, एक काम करो, अपना सारा धन जो है गरीबों में बांट दो। क्या करो? गरीबों में बांट दो। क्या किया उसने? कर दिया। क्या हुआ? लिखा है वो निराश होकर चला गया। क्या होकर चला गया? निराश होकर वो चला गया। प्रभु ने क्यों बोला उसको ऐसा करने के लिए? प्रभु ने उसको बताया कि तुम करते हो, लेकिन एक रीति के तौर पे, एक रिवाज के तौर पे तुम आज्ञाओं को मानते हो, रीति रिवाज विधि विधानों को तुम पूरा करते हो, लेकिन तुम्हारा मन परमेश्वर के साथ में जुड़ा हुआ नहीं है। पुराने नियम में यहूदी लोग क्या क्या करते थे? प्रतिदिन परमेश्वर के सामने बलिदान चढ़ाते थे। अलग-अलग बलिदान का समय उनका हुआ करता था। फसह के टाइम पे बलिदान चढ़ा रहे, किसी ने से पाप हुआ, किसी से गलती हुई, वो आकर बलिदान चढ़ा रहे, जानवरों का बलिदान वो चढ़ाते थे। लगातार ये प्रक्रिया चलती रहती थी, लगातार प्रक्रिया वो चलती रहती थी। लेकिन वचन में ऐसा लिखा है, प्रभु ने उनको कहा, मैं तुम्हारे बलिदानों से उब गया हूं, मैं बलिदानों से उब गया हूं, क्योंकि तुम मुंह से तो मेरा नाम लेते हो, तुम्हारा हृदय, तुम्हारा दिल, तुम्हारा मन मुझसे दूर है। मन से तुम मुंह से आराधना करते हो, तुम बलिदान चढ़ाते हो, गीत भजन गाते हो, दान भी देते हो, सब कुछ करते हो, लेकिन तुम्हारा मन मुझसे दूर है, तुम्हारा दिल मुझसे दूर है। यही हालत इस व्यक्ति की भी है। ये सब कुछ को तो कर रहा है, लेकिन इसका मन ही प्रभु से दूर है। अगर मन प्रभु से दूर है, फिर हम कुछ भी करें, हम दान दें, गीत गाएं, रात रात भर रात कुछ भी करें, कोई प्रभु को कोई फर्क नहीं पड़ता। प्रभु उससे खुश नहीं होता। प्रभु को क्या चाहिए? हमारा मन चाहिए, हमारा हृदय चाहिए, हमारा दिल चाहिए परमेश्वर को। वो वो व्यक्ति देने के लिए तैयार नहीं था। क्यों? क्योंकि उस दिल के अंदर जगह ही नहीं थी। वो दिल किस चीज से भरा हुआ है? धन के लोभ से, लालच से, मोह से, माया से भरा हुआ है। उसके अंदर परमेश्वर के लिए कोई जगह नहीं है, इसलिए वो निराश होकर चला गया। हमारे जीवन की परिस्थिति भी सच में ऐसी हो सकती है। हम आ रहे हैं चर्च में, प्रभु को जान लिया, वचन भी जानते हैं, कोर्स भी कर लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन हम अपने आप को देखें, क्या हमारा मन परमेश्वर के साथ लगा हुआ है? क्या हमारा हृदय परमेश्वर के साथ लगा हुआ है? क्या हमारी आत्मा प्रभु के साथ जुड़ी हुई है? क्या हमारा संबंध परमेश्वर के साथ अच्छा है?
ये बात मैटर करती है, ये मायने रखता है। आप चर्च में सेवा करते हो, आप काम करते हो, आप दान देते हो, प्रभु के सामने ये कूड़ा करकट है, कचरा है। प्रभु को चाहिए हमारा मन। हालेलुया। इसलिए वो उनको कह रहा है, अपने आप, अपने शरीर को जीवता, तुम देखो अपने आप को, तुम बड़े जोर शोर से अपने आप को मसीह करके प्रकट करते हो रोम की कलीसिया के लोगों, लेकिन देखो अपने आप को, कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम आत्मिक रीति से उसके साथ जुड़े हुए ही नहीं हो, बाकी सब कुछ कर रहे हो। और क्या करना है? जीवित हम अपने आप को देखें, क्या हमारे, हमारा, हम, क्या हम आत्मिक रीति से जिंदा हैं। दूसरा, पवित्र और ग्रहण योग्य बलिदान करके परमेश्वर को समर्पित कर, जो उसे भाता है, जो जैसा उसको अच्छा लगता है वैसा जीवन उसको हम उसको बलिदान करें। एक छोटा सा उदाहरण है, बलिदान दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, बलि और दान। ठीक है, ठीक है। बलि, बलि का मतलब क्या होता है? मार देना, दे देना, दे देना, उसका मतलब है बलि। जब जानवर बलि होता हुआ देखा होगा आपने, आज, आज तक लोग करते हैं, उसको मारना, उसको बोलते बलि। दान का मतलब क्या होता है? दान जो आप, आपने प्रभु के लिए आ, कुछ, ये बॉक्स, ये दान का डब्बा है, भेंट का डब्बा, इसमें डाला, ये दान है। ये जब तक आपके जेब में था, ये तब तक आपके पास था, आपने निकाला, इसमें डाल दिया, क्या आप इसके ऊपर आपका अधिकार है? आप इसे वापस ले सकते हो? इसे बोलते हैं दान। दोनों ही क्षेत्रों में हम ये देखते हैं, बलि खत्म, वध कर देना, मार देना, अपने आप को मार मार के परमेश्वर के सामने चढ़ाओ। दान देना, तुम अपने आप को परमेश्वर के चरणों में दान कर दो, दे दो। इसका मतलब क्या है? संपूर्ण रीति से अपने आप को परमेश्वर के चरणों में अपने आप समर्पित कर दो। क्या कर दो? समर्पित कर दो। देखिए, बलिदान करके परमेश्वर को समर्पित कर दो, यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। इस ट्रांसलेशन में लिखा है, यही तुम्हारी आत्मिक आराधना है। हालेलुया। अपने आप को जीवित, पवित्र और ग्रहण योग्य परमेश्वर के चरणों में बलिदान कर दो, यही तुम्हारी आत्मिक आराधना है। अब इस नजरिए से जो वचन हमें बताता है, आराधना का जो दृष्टिकोण बाइबल हमें देती है, उस दृष्टिकोण से आप देखिए, अपने आप को देखिए, क्या हम उसकी आराधना कर रहे हैं? बाइबल जो दृष्टिकोण हमें देती है आराधना का, सच्ची आराधना, आराधना क्या है? अपने आप को संपूर्ण रीति से परमेश्वर के चरणों में सौंप देना ही आराधना है। इस दृष्टिकोण से हम अगर देखें तो क्या हम, क्या हमारी आराधना में सच्चाई है?
क्या हमारी आराधना में सच्चाई है? पौलुस कहता है, पौलुस मर चुका है, अब मैं खत्म हो चुका हूं, मैं मर चुका हूं, मसीह मेरे अंदर जिंदा है। वो क्या कहना चाह रहा है? मैं संसार के लिए मर गया हूं, मैं मसीह के लिए मुझे जीना, मैं मसीह के लिए जीऊंगा। वही आराधना है। अपने जीवन को परमेश्वर के चरणों में समर्पित कर देना, उसकी इच्छा पूरी होने के लिए, यही आत्मिक आराधना है। जब हम अपना जीवन परमेश्वर के चरणों में अर्पित करते हैं, प्रभु मेरे जीवन में तेरी इच्छा पूरी हो, जो तू चाहता है वो तू मेरे जीवन में कर, जैसा तू मुझे चलाना चाहता है वैसे तू मुझे चला, यही आराधना है। हम आराधना के बहुत छोटे से हिस्से को करके बड़े खुश होते हैं। गीत गा लिए, दान दे दिए, हम सोचते ओ बस हो गया। नहीं, परमेश्वर को ये नहीं चाहिए। प्रभु कहता तुम्हारे दान दसवांश मुझे नहीं चाहिए, मुझे चाहिए तुम्हारा मन, तुम्हारा दिल। क्या हमने अपने आप को पूरी तरह से परमेश्वर के चरणों में दिया है? अगर हमने नहीं दिया है तो हम सच में उसकी आराधना नहीं कर रहे हैं। और हम अपने जीवन में बार-बार फेल क्यों होते हैं? उसका कारण यही है कि हमने अपने आप को उसके चरणों में नहीं दिया। हम खुद अपनी लड़ाई लड़ना चाहते हैं, हम खुद अपने आप को बदलना चाहते हैं, नहीं बदल पाते। क्यों? अपने आप को उसके चरणों में समर्पित नहीं किया, इसलिए हम फेल हो जाते हैं। उसकी इच्छा को अपने जीवन में पूरा होने के लिए दे देना उसकी आराधना है। क्या हमने अपने जीवन को उसकी इच्छा पूरी होने के लिए दिया है? मेरे जीवन में प्रभु तेरी इच्छा पूरी हो। इसके लिए हमें एक काम करना पड़ेगा। पहली बात समर्पण। पहली बात क्या? समर्पण। अपने आप को समर्पित कर दो परमेश्वर के चरणों में। और आगे क्या है? दो में लिखा है, इस संसार के अनुरूप न बनो, परंतु अपने मन के नए हो जाने से तुम परिवर्तित होते जाओ कि परमेश्वर की भली, ग्रहण योग्य और सिद्ध इच्छा को अनुभव से तुम मालूम करते रहो। हालेलुया। क्या होते जाओ? परिवर्तित होते जाओ। बोलिए जोर से, बोलिए, परिवर्तित होते जाओ, बदलते जाओ। उसके चरणों में अपने आप को समर्पण करना है और हमें दिन प्रतिदिन परिवर्तित होते जाना है। हालेलुया। समर्पण से उसकी सामर्थ हमारी जिंदगी में काम करती है, वो सामर्थ हमारी मदद करती है परिवर्तन होने में। परिवर्तन होना चाहते हैं कौन कौन? मन परिवर्तन, हृदय परिवर्तन। लेकिन क्या मन परिवर्तन हुआ है? क्या आप संबंध में उसके साथ में आ गए हैं? क्या उससे प्रेम हम करने लगे हैं? उस परिवर्तन की बात मैं कर रहा हूं। इस संसार के अनुरूप मत बनो, इस संसार के अनुरूप मत बनो। हमें मिक्स जिंदगी जीने की आदत हो जाती है ना।
मिक्स जिंदगी जीना परिवर्तन नहीं है। आज हम यहां पर बैठे हैं, बाहर हम कोने पे कुछ और कर रहे हैं, है ना? क्रिसमस पे हम पूरी तैयारियां कर रहे हैं, टेंट लगाया, साउंड लगाया, इधर उधर सब कुछ किया, और बाहर जाके कोने पे मित्रों के साथ में सिगरेट पी रहे हैं। ये परिवर्तन नहीं है, ये दिखावा है, ये हिपोक्रेसी, ये पाखंड है। क्या है? पाखंड है, ये परिवर्तन नहीं है। परिवर्तन नहीं है कि हम यहाँ पर क्रिसमस के गीत झूम झूम के गाते हैं, उन पे डांस भी करते हैं, और उसके बाद हम छठ पूजा में भी जाके डांस करते हैं। परिवर्तन ये नहीं है, ये दोगलापन है। क्या है? बहुत गंदा शब्द है ना, लेकिन सच्चाई यही है। संपूर्ण समर्पण क्या हमने किया है? बिना संपूर्ण समर्पण की परिवर्तन संभव नहीं है। अपनी जिंदगी में परिवर्तन आपने नहीं देखा है तो कहीं ना कहीं हमारे समर्पण में, परमेश्वर के साथ संबंध में कमी है। मिक्स जिंदगी परमेश्वर को भाती नहीं है। दो तरह की जिंदगी, यहां पर पवित्र पवित्र बातें कर रहे हैं, बाहर व्यभिचार में पड़े हुए हैं। यहां पर प्रभु की अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, बाहर नॉनवेज जोक्स, गंदे गंदे जोक्स एंजॉय कर रहे हैं। यहां पर वो झुक झुक के जय मसीह कर रहे हैं, बाहर जाके गंदी संगति के साथ में बैठे हुए हैं। ये परिवर्तन नहीं है, और इसका कारण यही है, आपने अपने आप को समर्पित नहीं किया। लेकिन परिवर्तित होता होना सब चाहते हैं। सबको पता है कि ये चीज अच्छी नहीं है, प्रभु मना करता है। प्रार्थना भी करते हैं, प्रभु मैं इससे आजाद होना चाहता हूं, प्रभु मैं इससे छूटना चाहता हूं। प्रभु भी ये कहता है, मेरे पास आ तो सही, परिवर्तन तो मैं तेरे जीवन को परिवर्तित करूंगा, आओ तो सही। लेकिन आना नहीं चाहते। क्यों? थोड़ा सा दुनिया में रहना है, थोड़ा सा प्रभु में रहना है, थोड़ी दुनिया को एंजॉय करना है, थोड़ा प्रभु की जिंदगी को एंजॉय करना है। धोखा दे रहे हैं अपने आप को। क्या कर रहे हैं? धोखा दे रहे हैं। इस संसार के अनुरूप मत बनो, इस संसार के अनुरूप मत बनो। इस संसार के अंदर जो चल रहा है वो बहुत ही भयंकर एक शैतान का खेल है, उसमें अपने आप को उलझने मत दो। परमेश्वर के वचन से प्रेम करो प्रियो, प्रभु के चरणों में अपने आप को समर्पित करो। हम रोते रहते हैं, हम गिड़गिड़ाते रहते हैं कि क्यों मेरी जिंदगी में परिवर्तन नहीं आ रहा, क्यों ये ऐसे मेरे साथ बार-बार होता रहता है, क्यों मैं तो खूब प्रार्थना करता हूं, मैं सब कुछ करता हूं, क्यों मेरे साथ ऐसा हो रहा है। गलती प्रभु की नहीं है, वो तो भला है, प्रेम करने वाला, जीवन देने वाला परमेश्वर है, क्षमा करने वाला परमेश्वर है। गलती हमारी है, हमको दो तरह की जिंदगी अच्छी लगती है। परिवर्तन चाहिए, आओ परमेश्वर के चरणों में अपने आप को समर्पित कर दो, परिवर्तन आपकी जिंदगी में जरूर आएगा। उसकी इच्छा पूरी होने के लिए अपने जीवन को उसके चरणों में रख दो। वो क्या चाहता है आपका जीवन कैसा हो, आपको ये वचन बताएगा। कैसा जीवन हमारा होना चाहिए ये वचन बताएगा। पढ़ो इसे।
जीवन परिवर्तन हो जाएगा। हालेलुया। अपने आप को बलिदान करना है, खत्म कर देना है इस संसार के अभिलाषाओं से, अपने आप को बिल्कुल खत्म कर देना, प्रभु के चरणों में समर्पित अपने आप को कर दीजिए। हालेलुया। परिवर्तन भी देखोगे, प्रभु की आशीषें भी देखोगे, परमेश्वर का हाथ भी अपने जिंदगी में अद्भुत रीति से देखोगे। हालेलुया। आइए हम खड़े हो जाएं, अपने आप को प्रभु के सामने हम लेकर चलें।